नमस्कार भाई और बहनों, आज की वीडियो में हम जानेंगे 8 सितंबर को Poshan Maah जन आंदोलन dashboard पर कौन कौन सी थीम है और कौन सी एक्टिविटी पर हम लोगों को फिटिंग करना है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज संडे है, रविवार, तो रविवार को भी बहनों फीडिंग करनी है, क्योंकि ये जो Poshan Maah मनाया जा रहा है वो एक से लेकर 30 सितंबर तक मनाया जा रहा है। तो 30 सितंबर तक में जितने भी संडे आएंगे, जितने भी रविवार आएगा, उन सब दिनों में भी आप लोगों को ये डाटा एंट्री करनी है, Poshan Maah मनाना है, क्योंकि कोई संडे नहीं मनाया जाएगा। डाटा एंट्री आप लोगों को करनी ही करनी है बहनों। तो सभी लोग डाटा एंट्री जरूर कीजिए। एक दिन की केवल पांच डाटा एंट्री करनी है। अब किसी का कोई भी डाटा एंट्री नहीं कर सकता। अपनी अपनी डाटा एंट्री रोज के रोज पांच एक्टिविटी और थीम के साथ खुद ही करनी है बहनों। तो इस चीज को भूलिए मत, प्रतिदिन आप लोगों को करना है। तो आइए अब देखते हैं कि कैसे ये डाटा एंट्री करनी है। सबसे पहले हम जाएंगे गूगल पर बहनों। गूगल पर जाइए या क्रोम पर है। गूगल पर यहाँ जाकर हम यहाँ पर पोषण अभियान आंदोलन टाइप कर लेंगे। इस तरह से पेज खुल जाएगा। तो यहाँ जो पोषण अभियान लिखा हुआ है बस उसी को टच करना है। ध्यान से देखेंगी बहनों तो तुरंत आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। इस तरह से पेज खुलेगा। यहाँ पर आपको यूजर नेम और पासवर्ड डालना है। जो यूजर नेम है वही पासवर्ड है। इस तरह से ये ओपन हो जाएगा। यहाँ एक्टिविटी पार्टिसिपेशन फॉर्म है, जितने लोगों ने भागीदारी की है उनका फॉर्म है। इस फॉर्म को आप लोगों को भरना है। तो सबसे पहले आता है यहाँ पर ग्रुप। ग्रुप को हमें कुछ नहीं करना है, ग्रुप हम ऐसे ही छोड़ देंगे। अब हम चलेंगे थीम पर, क्योंकि अभी तक तो जो थीम थी एक से लेकर सात तारीख तक वो थीम चेंज हो चुकी है। अब कौन सी थीम है, आज 8 सितंबर को किस थीम पर और किस एक्टिविटी पर डाटा एंट्री करनी है वो देखते हैं। तो सबसे पहले हम थीम को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, देखेंगे कि कौन सी थीम है आज 8 सितंबर की। तो आपको बताते चलें बहनों कि पोषण भी पढ़ाई भी आज से थीम हो गई है। 8 से लेकर 14 सितंबर तक पोषण भी पढ़ाई भी थीम हो चुकी है और इसी पर जो एक्टिविटी आएगी उस एक्टिविटी को हमें फीड करना है। ये 8 से लेकर 7 सितंबर तक हम लोगों को फीड करनी है, पोषण भी और पढ़ाई भी। और इसमें आपको बताते चलें कि जो ये ग्रोथ मॉनिटरिंग का है, वृद्धि निगरानी जिसे कहते हैं, तो ये वृद्धि निगरानी ग्रोथ मॉनिटरिंग एक से लेकर 30 तक चलेगा, जिसमें प्रतिदिन आपको दो एंट्री ग्रोथ मॉनिटरिंग पर करनी ही करनी होगी। और जो भी एक्टिविटी और थीम बदलेगी वो तो बदलेगी ही, लेकिन ग्रोथ मॉनिटरिंग की दो एंट्री आपको प्रतिदिन करनी होगी। तो आइए सबसे पहले हम पोषण भी पढ़ाई भी थीम पर फीडिंग करते हैं। यहाँ हमने पोषण भी पढ़ाई भी टच कर दिया तो ये सेलेक्ट हो गया। यहाँ से हम ब्लॉक आएगा और ये लेबल सेलेक्ट लेबल करना है, किस लेबल पर आप सेलेक्ट कर रही हैं। तो ये हम अपना अब ए डब्ल्यू सी है तो हमें अपना ए डब्ल्यू सी यहाँ भर देंगे और उसके बाद ए डब्ल्यू सी हमारा कहाँ कौन सा है, अपने ग्राम सभा का नाम भरेंगे और एक्टिविटी, अब वहां से आइए देखते हैं, यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे एक्टिविटी। एक्टिविटी हमें कौन सी करनी है, तो जो भी शिक्षा चौपाल वगैरह जो भी लगवाया गया है वो आप यहाँ पर टच कर दीजिए। और यहाँ डेट आएगा तो डेट सिर्फ सेट के ऑप्शन को टच कर देना है बहनों, फ्रॉम डेट से लेकर टू डेट तक केवल सेट आप उसे टच करेंगी, आएगा सेट, सेट को टच कर दीजिए, कुछ नहीं करना है, कोई अलग से डेट नहीं डालनी है। और उसके बाद पार्टिसिपेशन डिटेल भरना है, भागीदारों की संख्या, जितने लोगों ने यहाँ पर भाग लिया है उनकी संख्या आप लोगों को यहाँ पर भर देनी है। जितने स्त्री पुरुष, जितने बच्चे, जितनी बच्चियां, सबकी संख्या आपको भर देनी है। किशोरी लड़कियों की भर देनी है। अगर आपके पास फोटो है तो ठीक है, फोटो डालिए, नहीं है तो फोटो नहीं भी डालिए, कोई दिक्कत नहीं है बहनों। यहाँ से आप ब्राउज फाइल टच करेंगी तो फोटो गैलरी में ओपन हो जाएगा, जो फोटो होगा आप इसे डाल दीजिए, नहीं डालना है तो कोई बात नहीं। यहाँ डिस्क्रिप्शन में आपको पोषण भी और पढ़ाई भी डाल देना है। यहाँ से आप टाइप कर लीजिए। अगर आपको टाइप करने में भी दिक्कत आ रही है तो आप वो भी छोड़ दीजिए, कुछ मत कीजिए, सीधे सबमिट कर दीजिए। यहाँ से हम इसको कर देंगे सबमिट। आप देखिए ये सक्सेसफुली सबमिटेड हो गया। जब ग्रीन कलर में लिखा हुआ आ जाए तो इसका मतलब कि आपका काम पूरा हो गया। आज की एक एक्टिविटी हो गई। अब दूसरी एक्टिविटी हम करते हैं, सेलेक्ट करेंगे वही पोषण भी पढ़ाई भी, और उसके बाद लेबल अपना ए डब्ल्यू सी और ए डब्ल्यू सी अपना ग्राम सभा का नाम डाल देंगे। एक्टिविटी जो भी आपने करवाई है वो एक्टिविटी यहाँ से कोई एक एक्टिविटी आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद फ्रॉम डेट में फिर वही आप सेट का ऑप्शन टच कर दीजिए, वो वहां पर फिल हो जाएगा, भर जाएगा। टू डेट्स वाला भी भर दीजिए। यहाँ से पार्टिसिपेशन फॉर्म जो है, जितने लोगों ने भाग लिया था उनकी संख्या आप यहाँ पर भर दीजिए। ध्यान रहे बहनों की संख्या भी बहुत अधिक मत भर दीजिए, पच्चीस पचास नहीं, बस दस बारह पंद्रह सोलह। पुरुष सहभागिता वैसे भी कम रहती है। तो डिस्क्रिप्शन में पोषण भी और पढ़ाई भी यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। उसके बाद मैंने आप लोगों को पहले ही बताया है, कोई दिक्कत होती है तो मत टाइप कीजिए, फिर उसके बाद कर दीजिए सबमिट इसको।
कोई दिक्कत नहीं है, इसे टाइप करने से न करने से कुछ नहीं होने वाला है। आपको बस वहाँ भागीदार पार्टिसिपेशन जो भागीदार है उसकी संख्या भरनी है और थीम और एक्टिविटी भरनी है। अब तीसरी एक्टिविटी भरेंगे हम, वही पोषण भी और पढ़ाई पर। ये तीसरी एक्टिविटी है। फिर हम यहाँ से डेट सेलेक्ट कर लेंगे, पार्टिसिपेशन डिटेल जो भी है, जितने लोगों ने भाग लिया है उनकी संख्या हम यहाँ पर भर लेंगे। फोटो के लिए तो परेशान होने के लिए मैंने पहले ही कह दिया है कि नहीं हो पा रहा है तो फोटो आप लोग छोड़ दीजिए। डिस्क्रिप्शन में भी आप लोगों को लिखने की दिक्कत हो रही है तो डिस्क्रिप्शन में भी लिखने की जरूरत नहीं है, वो भी छोड़ दीजिए। सीधे आप आकर के केवल सबमिट कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है बहनों। यहाँ से हमने इसको कर दिया सबमिट। पोषण भी पढ़ाई भी पर तीन एक्टिविटी हमने फीड कर ली है। अब हमें करनी है दो और एक्टिविटी, क्योंकि पांच एक्टिविटी ही एक दिन की भरी जानी है, पांच एक्टिविटी के बाद नहीं भरी जानी है बहनों, वो लेगा ही नहीं। तो हम अब चलते हैं ग्रोथ मॉनिटरिंग जो हमें एक से लेकर तीस तारीख तक करनी है, उस पे दो फीडिंग कर लेते हैं। एक से तीस तक हमें ग्रोथ मॉनिटरिंग पर दो एक्टिविटी करनी ही करनी है बहनों, और चाहे जो भी बदल जाए पर ग्रोथ मॉनिटरिंग नहीं बदलेगा। तो यहाँ से हम ग्रोथ मॉनिटरिंग डाल लेंगे, अपना ए डब्ल्यू सी सेलेक्ट कर लेंगे, डब्ल्यू सी लिखा हुआ है वहाँ ए अपना ग्राम सभा डालना है। यहाँ से कोई एक एक्टिविटी हम यहाँ पर टच कर देंगे और ये फ्रॉम डेट और टू डेट के ऑप्शन में जाकर आपको सेट ही टच करना है, सेट टच कर देंगे, ये भर जाएगा। अब हम चलते हैं भागीदार की यहाँ पर डिटेल भर देते हैं। जितने लोगों ने भाग लिया था उनकी संख्या हम यहाँ पर भर देंगे। पुरुष वैसे भी कम होते हैं तो हमेशा महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों की संख्या आप कम डालिए। यहाँ से हम कर देंगे इसको, जो भी आप डिस्क्रिप्शन में लिखना चाहती हैं तो लिख दीजिए ग्रोथ मॉनिटरिंग और इसको कर दीजिए सबमिट। यहाँ से ये हो गया सबमिट। चार एक्टिविटी हो चुकी है बहनों। अब हम चलेंगे पांचवी एक्टिविटी की तरफ, जो कि हमें पुनः ग्रोथ मॉनिटरिंग पर ही करनी है। ग्रोथ मॉनिटरिंग भर दिया हमने, अपना ए डब्ल्यू सी भर दिया लेवल में। उसके बाद अब आइए सेलेक्ट करते हैं डेट और यहाँ से पार्टिसिपेशन का फॉर्म, जितने लोगों ने यह भागीदारी की है। और एक बात और बता दें बहनों, अगर कोई एक छूट जाती है, आप नहीं भर पाते हैं तो ये रेड हो जाता है। रेड हो जाता है इसका मतलब ये संकेत करता है कि आपने कहीं कोई गलती की है, तो आप इसको पुनः नीचे कीजिए और देखिए कि कहाँ गलती हुई है। जैसे मैं आप लोगों को इस बार इसीलिए दिखा रही थी कि हमने यहाँ पर अपना ए डब्ल्यू सी नहीं डाला था, केवल इसलिए कि आप लोग समझ पाए सही से। जब हमने ए डब्ल्यू सी डाल दिया तब लिया है, ए डब्ल्यू सी नहीं डाला था तो ये नहीं, लिया नहीं था। अब ए डब्ल्यू सी डाल दिया तो देखिए सक्सेसफुली सबमिटेड हो चुका है, ये सबमिट हो चुका है। तो हमारी आज 8 सितंबर की पाँच एक्टिविटी कंप्लीट हो चुकी है। पाँच एक्टिविटी ही प्रतिदिन करनी है तो आज संडे भी है तो आज भी करना है बहनों, ऐसा नहीं है कि संडे को नहीं करना है। तो आप लोग भी प्रतिदिन रोज के रोज पाँच एक्टिविटी ज़रूर करिए। इसमें कोई लापरवाही नहीं करनी है बहनों, इसे पूरा पूरा भरना है।